नमस्कार दोस्तों, मैं सतीश साहनी आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे channel learn and earn academy पर। तो दोस्तों आज मैं बात करने जा रहा हूं S S C C H S L exam के बारे में। इसके रजिस्ट्रेशन करने की अंतिम तारीख करीब आ चुकी है, तो उसी के बारे में मैं आपको एक रिमाइंडर वीडियो बना रहा हूं कि अगर आपने अभी तक अपना रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, फॉर्म फिल नहीं किया है, तो जल्द से जल्द आप अंतिम तारीख से पहले अपना फॉर्म फिल कर दें। तो चलिए इसी के बारे में कुछ और जानकारी जानते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा और हमारे channel learn and earn academy को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। कर्मचारी चयन आयोग S S C combined higher secondary ten plus two level परीक्षा दो हज़ार बीस के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की प्रक्रिया अगले हफ्ते समाप्त हो रही है। सभी इच्छुक और योग्य उम्मीदवार S S C C H S L दो हज़ार बीस और दो हज़ार इक्कीस के लिए बताए गए प्रारूप में आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि पंद्रह दिसंबर दो हज़ार बीस है। उम्मीदवार आधिकारिक website S S C dot N I C dot I N पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। आधिकारिक भर्ती नोटिस के अनुसार ऑनलाइन आवेदन शुल्क का भुगतान सत्रह दिसंबर दो हज़ार बीस तक किया जा सकता है। इस साल कुल चार हज़ार सात सौ छब्बीस भर्ती निकाली गई थी, जिसमें एक सौ अट्ठावन पद L D C, J S A, J P A के लिए और तीन हज़ार एक सौ इक्यासी पद पी ए और एस ए के लिए हैं और सात पद डी ई ओ के लिए हैं। तो चलिए कुछ ज़रूरी तारीख के बारे में मैं आपको बता देता हूं। ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तारीख पंद्रह दिसंबर दो हज़ार बीस है। ऑनलाइन शुल्क भुगतान करने की अंतिम तारीख सत्रह दिसंबर दो हज़ार बीस है। ऑनलाइन चालान जनरेट करने की अंतिम तारीख उन्नीस दिसंबर दो हज़ार बीस है। चालान के जरिए भुगतान करने की अंतिम तारीख इक्कीस दिसंबर दो हज़ार बीस है। S S C C H S L tier one परीक्षा दो हज़ार इक्कीस की तारीख बारह अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से सत्ताईस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस तक तय की गई है। S S C C H S L tier two परीक्षा दो हज़ार इक्कीस की तारीख बाद में घोषित की जाएगी। तो चलिए मैं बता देता हूं आपको शैक्षिक योग्यता और आयु सीमा क्या मांगी गई है। सी एंड ए जी में डी ई ओ को छोड़कर L D C, J S A, P A, S A, D E O के लिए बारहवीं पास उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। वहीं डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए गणित के साथ साइंस स्ट्रीम में बारहवीं करने वाले उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। पदों पर आवेदन करने के लिए उम्मीदवार की आयु अठारह साल से सत्ताईस साल के बीच होनी चाहिए। जो उम्मीदवार दो जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे से पहले और एक जनवरी दो हज़ार तीन के बाद पैदा नहीं हुए हैं, वही आवेदन कर सकते हैं।
तो अब बात करते हैं कि कैसे आवेदन करना है। सबसे पहले उम्मीदवार को आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा, यहां आवेदन फॉर्म भरना होगा। अधिक जानकारी के लिए एनेक्सचर थ्री और एनेक्सचर फोर पढ़ना होगा। इनमें बताए गए प्रारूप के अनुसार आवेदन फॉर्म को अटैच करें। उम्मीदवार के अधिक जानकारी के लिए आधिकारिक वेबसाइट पर जाने की सलाह दी जाती है, जिसका डायरेक्ट लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और साथ ही मैंने नोटिफिकेशन का पीडीएफ फॉर्म भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, वहां से आप जाकर नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं और सारी डिटेल्स पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों, आप भी अगर S S C C H S L के फॉर्म का वेट कर रहे थे और अभी तक आपने इस फॉर्म को नहीं भरा है या आपको इसके बारे में जानकारी नहीं थी, तो जल्द से जल्द आप इस फॉर्म को भर दीजिए। पंद्रह दिसंबर इसकी लास्ट डेट है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और हमारे channel learn and earn academy को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मैं बहुत ही जल्द एक नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलता हूँ। तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखें, खुश रहें। धन्यवाद।